प्रिया, तुम्हारी बुवाजी का पत्र आया है, वे अगले सब्ताह आ रही है, उनके साथ विभू और छवी भी आ रहे हैं वाह, हम सब खूब खेलेंगे, लेकिन मा, यहाँ पत्र क्या होता है? पत्र वह साधन है, जिसमें हम लिखकर अपनी बात उन लोगों तक पहुचाते हैं, जो हमसे दूर रहते हैं हम अपने मित्रों, एवं रिष्चदारों को पत्र लिखते हैं मा, हम मोबाइल से SMS करके, और ईमेल से भी तो दूर वाले लोगों को अपनी बात बताते हैं जहां मोबाइल और ईमेल की सुविधा नहीं होती, वहां हमें पत्र ही लिखना पढ़ता है परन्तु पत्र इतनी दूर कैसे चला जाता है? हम पत्र के उपर पता लिखते हैं, उसे पढ़कर डाकिया पत्र पहुचा देता है मैं तुम सब को पत्र लिखना सिखाता हूँ जब तुम पत्र लिखना सीख जाओगे, तो अपने मित्र या सहेली को या फिर मामा, मौसी, नाना, नानी को पत्र लिख सकते हो जब कभी तुम्हें अपने मित्र या सहीली को संदेश भेजना हो तो तुम पत्र का सहारा ले सकती हो पत्र लिखने के लिए तुम्हें कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए एक पत्र लिखने के लिए प्रिष्ठ के बाएं सिरे पर अपना पता और फिर दिनांक लिखो जैसे आनंद भवन नाला रोड पटना दिनांक 25 जून दो अगर बड़े हैं तो आदरनिय पूजनिय पूजनिय आद लिखो और मित्र हो तो प्रिय लिखो जैसे आदरनिय नाना जी सादर प्रणाम या प्रिय रेखा नमस्ते तीन अब एक पंक्ती नीचे उतर कर अपना हालचाल लिखो और उनके बारे में पूछो फिर अंत में जो कुछ तुम बताना या पूछना चाहते हो उसके बारे में विस्तार से लिखो चार इसके बाद पत्र समाप्त करते हुए पत्र पाने वाले के साथ संबंध और अपना नाम लिखो जैसे आपकी पोती नैना या तुम्हारी सक्षी नैना आओ पत्र पढ़ें अपने मामा जी का हालचाल पूछते हुए एक पत्र लिखो 33 फाइजबाद रोड लखनव दिनांक दो अगस्त आदर निये मामा जी सादर प्रडाम हम लोग यहां कुशल से हैं आशा है आप सब भी कुशल होंगे मामा जी आप आफिस के काम से लखनव आने वाले थे अपने आने के बारे में पहले ही बता देंगे तो खुशी होगी और आपकी मन पसंद खीर बनवा कर रखूंगा मामा जी को मेरा प्रडाम कहना नीतू और चुन्नू को प्यार आपका भांजा गौरव